नमस्का दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बर आपको सागत है, तो आज मैं फिर से एक नया स्टॉक लेकर हाजिर हुआ हूँ, तो इस स्टॉक के बारे में मैं आपको पूरा डीटेल्स में समझाओंगा, क्योंकि यह पेनी स्टॉक है, मगर फंडमेंटली स्टॉंग स्टॉक है, म और इसका पूरा डीटेल्स देख लीजिए, उसके बाद आपको सायद लगे तो आप चुरूर इनवेस्ट करिए, तो इनवेस्ट करने से पहले एक बार चान करी आप ज़रूर देख लीजिए, तो शुरू करते हैं आज के वीडियो, और वीडियो सुरू करने से पहले मैं तो देखिए, पहले मैं Google में आ चुका हूँ, और Google में साच करके आपको दिखाऊँगा, तो मैं जिस स्टॉक के बारे में आपको बताने वाला हूँ, वो एक छोटा सा पेनी स्टॉक है, मतलब पेनी स्टॉक पहले नहीं था, अब पेनी स्टॉक बन चुका है, तो इसका फ पूरा इसका डीटेल्स देखने से पहले आप इसका प्रोडेक्स के बारे में जान लीजिए, तो प्रोडेक्स क्या है, क्या क्या प्रोडेक्स इस कंपानी बनाता है, उसका बारे में जानना आपको ज़रूरी है, क्यूंकि कंपानी का फंडमेंटल्स जानने से पहले प्रो लेड़ा करते हैं जो करते हैं थो काम करते हैं पर देख़िए यारि के लिए तो कम्पनी करते हैं तो यह आपको उसका डीटेल जानना होता है कि कि इस कुम्पने आगे चल कर क्या बन सकता है मतलब आगे चल कर कितना दूर तक जा सकता है तो वह डीटेल्स यहां पर आपको देखना होगा तो इसका जो चार्ट पेटन है वह आप एक पर देख लीजिए जो स्टॉक का प्राइस है देखिए 16 रूपीज और एक स्मॉल स्यर है 8.33 करोड का आपको मार्केट के अपिलेशन है और यहां पर देखिए 52 वीक का हाई और लो भी देख लिए 19.30 52 वीक का हाई और लो है 5.90 5.90 तब हुआ था जब कोबिट का सिचुएशन पहरे लोगडाउन स्टार्ट हुआ था और इसका चार्ट पेटन आप मै अप्टेंड में होना चाहिए तो चार्ट परण बहुत सांदर है और यहां पर आपको रिटन भी मिल चुका है बेखिए इस स्टार्ट हुआ हाँ तूंचन वा दोड़ेंट चल रहा है तो उन Ал thirty यस हो चुका है और 20 समय आपको जो रिटन में हीला यह जो रिटन मिल रहा तोटल देखिए 3,170% आपको रिटन मिल रहा है तो बहुत अच्छा रिटन देख लिए चुका है और इसके बाग के डीटेल्स भी देख लीजिए आपे देखिए एनसी साइड में आप जाकर आपको इसके आपे ओपेन हाई लो पूरा डीटल से आपे जानकर ही मिल जाएग 1,28,993,00,000 का पॉफिट जनाइड हुआ था और 31st मार्च का 2021 में 1,34,999 का पॉफिट जनाइड हुआ है तो बहुत अच्छा पॉफिट जनाइड कर रहा है और भी बाग डीटेल्स से आपे देखिए आपे अनाउंस मतलब डेविडन भी दे चुका है कम्पानी यापे 25 में 2021 में डेविडेन दे चुका है 36 पर सेर मतलब 36 पैसे पर सेर और अनौल मीटिंग भी कब हुआ है तो भी याप देख लिजे तो पूरा डीटेल से आपको देखने बाद और एक चीज़ आपको देखना है याप देखिए पो मोटर मतलब पो मोटर इस सेर में कुछ गिर कुछ भी गिर भी नहीं रखा तो कुछ चीज देख लीजी आपको मानी कंट्रल के साइड में जाकर आपको देखना होगा याप देखना होगा यहाप देखिए कितना रिजव है पिछले यहाप देखिए यहाप यहार बेसिस है 2020 में आपको रिजवन सर्प्लस 2457 करोडर मे रिजव था वह अभी बन चुका है 2800 रूपीज मतलब करणर रूपीज यहाप रिजव बन चुका है मतलब रिजव बढ़ते जा रहे है और उसके साइद आपको जाद देखना है वह देखिए लॉन टक बोरी मतलब यहाप देखिए करजा कितना लिया हुआ हुआ है लॉन अब देखिए यहाप ज्यादा दिखाए देगा आपको फिर भी घवरानी का कोई बात नहीं क्यूंकि स्वट्टा में तो लोन लेना ही पड़ता है और बाकी डिटेल्स भी आप देख सकते है और यहाप लाइबिटी आसेट बो भी आप देख सकते है याप लाइबिटी आ अजिए पास 73.02% सेयर है और दिएस के पास 1.68 है और गॉफनमेंट के पास 0.02 और यहाप देखिए पाबिक के पास 22.4940 और यहाप देखिए 1.96 मतलब आदस के पास है तो दिएएस और एफ आइस इस दोनों के पास शेयर ज्यादा नहीं है ज्यादा तरस्त्यार प्वोट के पास और पावडिक के पास कुछ भी या मतलब थोड़ा से ज्यादा है तो एक पॉमोटर्स के पास ज्यादा स्यार है मतलब फांडमेंटल स्टॉंग है इसलिए पॉमोटर्स श्यार नहीं बेज रहे हैं तो इस ट्रॉक में आप चुरूर इन्वेस्ट कर सकते हैं और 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 भी एक चीज़ देखे लिजिए यहां पर जो में हर्बर कहता हूं यहां पर कम्पानी का जो रिटर्न मतलब यहां पर देखिए स्टॉक प्राइस सी एज जियार मतलब सी एज जियार में कितना रिटर्न दे चुक है वान एर में 135% रिटर्न बहुत बढ़िया रिटर्न दिया हुआ है तो वान एर में छोड़ दिया है क्योंकि कोरूना के सिच्वेस्ट में स्टॉक सब स्टॉक की उचल चुका है तो 10 यह को देखिए 28% तो अच्छा ही होगा क्योंकि 3 यह में 43% तो रिटर्न और CIGR रिटर फिर भी fundamental strong share है और यहां पर sales देखिए जो sales भी यहां बढ़ चुका है मतलब quarterly जो sales है वह भी यहां पर yearly जो sales है मार्स 2020 का तुलना से थोड़ा से sell डाउन हुआ है फिर देखिए constantly sales तो एक ही जगा पर है और expense कितना कम चुक कर चुक है और यहां पर देखिए profit before taxes मतलब tax pay करने के बाद इतना income generate हुआ है तो पिछले यहार से थोड़ा से income डाउन हुआ है क्योंकि कोरोना का situation चल रहा है तो इसका जो business जो module है इसमें थोड़ा सा डाउन चल रहा है तो मैं यहीं कहूंगा fundamentally strong share है और यहां पर competitor के बारे में भी यहां पर देखिए मतलब उसका जो competitor है उसके बारे में भी यहां पर देख लीजिए 35.69 मतलब यहां पर देखिए quarter sales growth जो हो रहा है वो भी competitor के से भी अच् कर सकते हैं तो invest करना आपके हाथ में हैं तो invest करने से पहले आप ज़रूर बाकी details research करिए उसके बाद invest करिए तो मैं यहीं कहूंगा यह stock fundamentally strong है मेरे राय यही है इस strong में आप ज़रूर invest कर सकते हैं और बाकी आपके उपर है तो I hope stock का पूरा details आपको समझ में आके तो इस stock के बारे में analysis करिए उसके बाद invest करिए तो मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज आप एक like करिए और कुछ गल्ती हुआ तो comment भी करिए तो मिलते हैं इस तरीके से निया stock लेके और नया जान करी लेके तब तक के लिए आच्छे से रहिए आपके ख्यार झाल